सभी दर्शकों को जेडी कुकिन क्लास की ओर से मेरा नमस्कार आज हम बनाने वाले हैं कच्चे केले के कोफते की सबजी यह सबजी खाने में बहुत टेस्टी और हेल्दी भी है तो चलिए बनाना शरू करते हैं कच्चे केले के कोफते की सबजी लेकिन उससे पहले अगर आप हमारी चैनल में नए है तो ज़रूर से हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और एसी ही इंडियन फूड रेसिपी देखने के लिए ज़रूर से नोटिफिकेशन का बटन भी और रखे तो सबसे पहले कच्चे केले के कोफते बनाने के लिए एक किलोग्राम कच्चे केले मेंने लिए है इसको अच्छे से धोकर प्रेशर कुकर में दो विसल आने तक उबाल लेने हैं कच्चे केले उबालते समय हमें यह बात अच्छे से ध्यान पर लेनी है कि दो विसल तक ही कच्चे केले को उबालने हैं क्यूंकि ज्यादा विसल हो जाएगी तो कच्चे केले ज्यादा उबल जाएंगे और उसका मसाला हम अच्छे से सेट नहीं कर पाएंगे इसलिए दो वि अब उसको प्रेशर कुकर में से बाहर निकाल लेंगे, रूम टेम्परेचर तक ठंडा होने देंगे, फिर उसके छिलके निकाल लेंगे। इस तरह से सभी केले के छिलके निकाल लेंगे। अब पावभाजी प्रेशर के मदद से सभी केले को अच्छे से मेश कर लेंगे। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि केले चिपचिपे नहीं हुए है, दो विसल तक उबालने से अच्छे से उबल गए है। अब हम यहाँ पर मसाले एड करेंगे। एक चमच लिम्बू का पानी और थोड़ा हरा धनिया। अब सभी चीजों को हलके हाथों से अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर हमें एक बात का अच्छे से ख्याल रखना है। कि जो मसाला हम सेट कर रहे हैं उसको हलके हाथों से ही हमें बनाना है। क्योंकि बहुत ज्यादा हाथों से प्रेस करेंगे तो मसाला चिप-चिपा हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं मसाला तैयार हो गया है। उसमें से थोड़ा-थोड़ा करके उसके बोल बना लेंगे। और जब हम ये बोल तेल में तलेंगे तब वो कड़ाई में चिपक ना चाहे इसलिए बोल के उपर थोड़ा सा बेशन हम स्प्रिंकल कर लेंगे ताकि जब हम कड़ाई में कोफते यानि कि ये बोल तलने के लिए डालेंगे तो कड़ाई में चिपके ना इसलिए तो लिट ये तैयार हो गए है केले के कोफते, अब तेल गरम हो गया है, चार पांच करके कोफते डालेंगे और लो मिडियम फ्लेम पर गोल्डन ब्राउन कलर के होने तक तल लेंगे इसी तरह से सभी कोफते को तल कर तैयार कर लेंगे फ्लेम का खास ध्यान रखना है, लो मिडियम फ्लेम पर ही कोफते तलने है कोफते तल कर तैयार हो गए है, अब कोफते को जब हम ग्रेवी में डालेंगे तो उसका जो स्वाध है वो कोफते के अंदर तक पोचे, इसलिए काटा चमच की मदद से इस तरह से हम इसमें होल बना लेंगे तो अब आगे बढ़ते हैं ग्रेवी बनाने की ओर सबसे पेले कडाई में तेल गरम करके एक चमच जीरा डाले, बाद में एक इच तजका टुकडा, पाँच लोंग, दो इलाईची, पाँच छे साथ काली मीर्च, दो सुकी लाल मीर्च, एक चोथाई चमच हींग डाले पाँच लसुन की कली डाले, एक इच अद्रका टुकडा कटा हुआ, बाद में दो हरी मीर्च कटी हुई अब डाल लेंगे चार नंग कटी हुई प्याज और साथी में डाल लेंगे एक चोथाई चमच हल्दी पावडर और आधा चमच नमक अब सभी चीजों को अच्छे से मिला कर कडाई को धक लेंगे और पाँच से साथ मिनिट तक मीडियम फ्लेम पर प्याज को भून लेंगे जब तक की प्याज गोल्डन ब्राउन कलर के न हो जाए तो दोस्तों सभी पंजाबी सब्जी में प्याज का उप्योग रहता ही है लेकिन प्याज को अच्छे से भूनना जरूरी है ताकी ग्रेवी का टेस्ट अच्छा आए प्याज भून गए है अब हम डाल लेंगे तीन नंग कटा हुआ टमाटर, पांच नंग काजू और आधा चम्मच खस-खस यानिकी अफिम सीड्स सभी चीजों को अच्छे से मिला लेंगे फिर से कडाई को ढक कर पांच मिनिट तक मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे तो लिज ये तयार हो गया है ग्रेवी का मसाला गेस को कर लेते हैं बंद और मसाले को रूम टेंपरेचर तक ठंडा होने देंगे बाद में मिक्स्चर जार में निकाल लेंगे और थोड़ा सा पानी मिला कर इसको ग्राइंड कर लेंगे तो दोस्तों जितनी ही अच्छे से आप पंजाबी सबजी की ग्रेवी तयार करेंगे उतनी ही अच्छे से सबजी का टेस्ट भी आएगा और सबजी खाने का मज़ा भी आएगा तो लीजिये तयार हो गई है ग्रेवी अब आगे बढ़ते है सबजी बनाने की और वाह क्या बात है ग्रेवी में से ही इतनी खुश्बू आ रही है कि ग्रेवी को ही रोटी के साथ खा जाने का मन कर रहा है लेकिन खेर कौफते तयार है तो सबजी भी बना लेते है तो कड़ाई में लिया है 5 चमच तेल गरम करेंगे इसके अंदर सबसे पहले डालेंगे एक तजपत्ता और आधी चमच हिंग और उसके बाद डालेंगे जो ग्रेवी हमने तयार की है अब इसी के साथ डाल लेते हैं एक चोथाई चमच हल्दी पावडर आधा चमच नमक एक चमच धनिया पावडर एक चमच लाल मिर्च पावडर एक चमच काश्मीरी लाल मिर्च पावडर और आधा चमच चीनी सभी चीजों को अच्छे से मिला लेंगे और साथी में डालेंगे एक कप पानी फिर से सभी चीजों को अच्छे से मिला लेंगे और कडाई को ढख कर 5-7 मिनिट तक धिमी आज पर ग्रेवी को पकने देंगे पांच मिनिट हो गई है चलिए देखते हैं क्या हाल है ग्रेवी का वाँ ग्रेवी अच्छे से सेट हो गई है अब इसके अंदर हम डाल लेते हैं आधा चम्मच गरम मसाला और आधा चम्मच सुखी हुई हरी मेथी के पत्ते वाँ बढ़िया अला जवाब खुशबू आ रहे हैं अब इसके अंदर हम डाल लेंगे तले हुए कौफते सभी कौफते को ग्रेवी के अंदर अच्छे से डाल लेंगे और अच्छे से ग्रेवी में मिला लेंगे और मिडियम आज पर पाँच मिली तक कौफते को सेट होने देंगे ताकि जो ग्रेवी का टेस्ट है वो कौफते के अंदर तक जाए और जब सबजी हम खाएंगे तो कौफते इतने रसीले हो जाएंगे कि मूह में ऐसे ही पीघल जाएंगे वा भई वा क्या बात है लो तयार हो गई हमारे कच्छे केले के कौफते की सबजी तो आप भी आनंद उठाएं इसको तंदूरी, रोटी, नान किसी के भी साथ सर्व कर सकते है सच्ची में जरूर से ये रेसीपी ट्राए करे और कमेंट बोक्स में आपकी कमेंट जरूर से करे केसी लगई आपको ये सबजी थैंक्स फॉर वाचिंग, थैंक्यू सो मच और दोंट फर्गेट, लाइक, सब्सक्राइब और शेर मैं चैनल थैंक्यू जहे हिंद